किसी भी जगए को क्या खुबसूरत और इंट्रस्टिंग बनाता है। भूगोल के हिसाब से देखें तो उसकी टॉपोग्राफी या हिंदी में जिसे बोलते हैं तल रूप और उस टॉपोग्राफी में कॉन्ट्रस्टिंग रंग और दूसरा वहां का मौसम और इतिहास जिसके सूचक होते हैं प्राचीन मंदिर और इमारते। तो एक ऐसी जगा जहां साफ नीले आसमान के नीचे खुले चौडे घास के मैदान हो। वहां से बरफ के पहाड साफ दिखते हो। और उनसे निकलती नदियां इनी मैदानों में और रंग भरती हो। सारा साल मौसम खुशकवार हो। और इतिहास जो महाभरत काल से भी प्राचीन हो। लगता होगा मैं कश्मीर की बात कर रहा हूँ। और आप पूरी तरह गलत भी नहीं हैं क्योंकि ये जगा वो गौलिक रूप से कश्मीर से बहुत मिलती है। और वो कैसे इस पर मैं आगे आता हूँ। पर ये जगा है हिमाचल की खुबसूरत कांगडा वैली। ब्यासनदी मनाली से होती हुई और कुल्लू वैली कार्व करते हुए मंडी और कांगडा वैली में पहुशती है। तो मनाली को देखने के बाद काफी लॉजिकल लगा तो एक्स्प्लोर कांगडा व वैली का स्ट्रक्चर काफी अलग है जो अभी थोड़ी डेर में डिसकस करते हैं। कांगडा वैली में एक से बढ़कर एक खुबसूरत टाउंस हैं जिनको रोड रेल और एयर तीनों मोड से पहुचा जा सकता है। एज यहां पर खुबसूरत कांगडा का एयरपोर्ट तो नाशनल हाईवे 503 और अकर देली या चंदिकर साइट से आ रहे हैं तो सबसे आइडियल रूट। देन नाशनल हाईवे 303 जो अगर शिमला हमीपूर होते हुए आ रहे हैं तो एक आइडियल रूट। तीसरा है खुबसूरत नाशनल हाईवे 154 रूट जो मंडी मनाली को पठान कोर्ट से कनेक करता है राइट थ्रू दा हार्ट अफ कांगरा में तो दिल्ली से करीब 9 घंटे की ड्राइव के बाद चोटे पहाडों पर खुबसूरत नजारों के बीच से होते हुए एंटर करते हैं हम कांगरा वैली में और इसके अल्मोस्ट इस साइट से एंटर कुछ राजे का हिस्सा रहा है जिसकी लीनेज महभारत काल से भी प्राचीन समझी जाती है और इसलिए इस टाउन की में अट्रेक्शन है खुबसूरत कांगरा फोट जो इंडिया का वन अदर ओल्डेस्ट स्टैंडिंग फोट है हाला कि 1905 के कांगरा अर्थक्विक में इस के खुबसूरत व्यूज मिलते हैं वैसे कांगरा राज्ये का महत्व अब इसी बात से पता लगा सकते हैं कि ऐसा माना जाता है कि राजा पोरस जिन्होंने एरेक्जेंडर के साथ युद किया था वो इसी डाइनिस्टी के हैं कांगरा के टाउन में एक काफी बड़ी एं सी खुबसूरत टाउन्स आगे आते हैं अल्सो कांगरा से ही करीब एक घंटा दूर है खुबसूरत मस्रूर रॉक का टेमपल्स आठवी सदी में वेदिक परंपरा से बने ये खुबसूरत मंदिर और पापबली वन द ओल्डेस्ट सर्वाइबिंग लाश्ट टेमपल्स इन तो कांगरा टाउन से अब कांगरा वैली के और अंदर चलते हैं दरसल कांगरा वैली गिरी हुई है शिवाली की पाडियों से इन द साउथ और धौलाधार की लेसर हिमालियस पर्वस ट्रिंकला से इन द नौर्थ धौलाधार की ये पाडियां चंबा में डल हाउजी के पा वेस्ट से इस्ट इंक्रीज करता है इसलिए कांगड़ा वैली की मोस्ट फेमस प्लेशिस इस्ट की तरफ ज्यादा है औल्सो दो अलग परवर्ट रिंखलाओं के बीच होने की वज़े से कांगड़ा की ये वैली एक लॉंगिट्यूडनल वैली है जबकि कुलू मनाली की वै इन कार्विंग दा वैली और ये वैली जेनरली नैरो होती है जबकि कांगड़ा वैली बनी द्यूटू मूवमेंट ऑफ टेक्टोनिक प्लेट्स जिससे धौलाधार और फिर शिवाले की पाड़िया बनी जिन्होंने पहले धौलाधार रेंज से आ रही नदियों का रास्त दोर डिस्टिंक्ट रेंजिस के बीच होने की वज़े से ये वैली जेनरली ब्रॉड होती है। कश्मीर की वैली भी ऐसे ही बनी थी और ये भी पहले एक बहुत बड़ी लेग थी। तो अब कांगड़ा से एक घंटा आगे चलते हैं कांगड़ा वैली के प्रॉबबली मोस्ट फेमस टाउन में। अक्चुली ये ट्विन टाउन्स हैं अफ धरमशाला एंड मेकलोईड गंज। नीचे एड अबाउट 14-50 मीटर अटिजूट पर लोकेटिड है धरमशाला ज अब यहां की सबसे फेमस साइट है तलाई लामा का रेजिजजन्स एंड टेमपल जो कि यहां की में स्कुएर मार्केट से काफी बास है। ये मार्केट काफी बड़ी है और अज एक्स्पेक्टेट डॉटेट विट टिबितन बेस प्रॉड़क्ट्स। इस में स्कुएर से थोड़ा उपर आता है 200 साल पुराना भक्सुनाथ टेमपल जो बनाया था फर्स्ट गुर्खा रेजिमेट के सोल्जर्स थी जब अंग्रेदी शासन के दोरान वो यहां स्टेशन्ट थे। इस मंदिर को दोबारा बनाये गया आफ्टर इट गॉट डाम के ट्रेक के बाद आता है खुबसूरत प्रियून जहां से साब दिखती है धौलाधार की स्नो लाइन। में स्कुएर के दूसरी तरफ पहले आती है खुबसूरत सेंट जॉन्स चर्च जो करीब 170 साल पुरानी है और बरियल साइट ऑफ बिटिश गवर्नर जेरल लॉड एल 1905 कांगरा अर्थकुए के मैसिव डैमेज के बाद इस ब्लेस ग्राजुली रिदूस्ट इन इपॉर्टन्स पर ब्रिटिश पर 1959 में दलाई लामा के आने के बाद इट रिगेंड इस पास्ट ग्लोरी यहां से फिर थोड़ा आगे आती है मेकलोईट गंज की डल लेक एंड इसके साथ एक शिव बंदिर और इसके भी आगे आता है नड़ी व्यूपॉंट कांगरा से करीब एक घंटा दूर है फ्राबेब्ली कांगरा वैली का सबसे खुबसूरत टाउन पालंपूर पंद्रा सो मीटर पर बसा ये टाउन नॉर्थ इंडिया की टी कैपिटल भी है खुबसूरत टी गार्डन के अलावा यहां देखने के लिए है न्यूगल खाड जहां से मिलते हैं धौलाधा रेंज के खुबसूरत व्यूज और इसके पास ही है कार्गिल मार्टर कैप्टन सौरफ कालिय को डेडिकेटेड सौरफ बनविहार वैसे पालंपूर is also the hometown of कार्गिल वार हीरो एंड परम चक्रा अवाडी कैप्टन विक्रम बत्रा पालंपूर और मेकलॉइड गंज के रास्ते में करीब आदा घंटा दूर आता है एतिहासिक चमुंडा देवी मंदिर जो ये मंदिर तेरा सो साल पुराना है और यहां ये मानिता भी है कि बैजनात में ही रावन ने शिफ की तपस्या करी थी तो इसी लिए ऐसा कहा जाता है कि यहां दशेरे में रावन की एफिजी नहीं जलाई जाता है इसके आगे पालंपूर से एक घंटा दूर आता है कुपसूरत बीर जो फेमस है अपनी प्लेस बिलिंग के लिए यहां से थोड़ा ही आगे पड़ता है कांगरा रेलवे का आखरी सेशन अट जोगिंदर नगर और साथ ही है हरावाग का टाउन जो फेमस है अपने मेस्मराइजिंग व्यूस के लिए इसके अलावा कांगरा वैली के साउथ में टूर्ज शिवालिक्स आता है कांगरा से डेड़ घंटा दूर पॉंक डैम की ब्यूरिफुल साइट एंड लेक जहां है ये सममर्ज टेंपल से और इसके पांस ही है हरीपूर फोर्ट देन यहां से 45 मिनट टूर है प्रागपूर का 300 साल पुराना हेरिटेज विलिज ट्रियूंड के अलावा यहां और पॉपुलर ट्रेक्स हैं इंद्रा हर पास और खुबसूरत करकरी लेक। कांगरा वैली से आप नैशनल हाइवे 154 लेकर वेस्ट में टूर्ड जलहूजी या इस्ट में टूर्ड मनाली के खुबसूर हिल स्टेशन्स भी जा सकते हैं